सो रिसेंटली पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने अपने हाई कोर्ट में ये बात बोल दी कि PoK is a foreign territory and not a part of Pakistan. अब ये स्टेटमेंट जो है वो पाकिस्तान में चल रहे अहमद फरहाद जर्नलिस्ट के केस के दौरान कह दी गई है और इवन पाकिस्तान के टॉप लेवल जर्नलिस्ट भी इस बात को सुनकर हैरान थे कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने किस तरह का स्टेटमेंट दे दिया है, क्योंकि ये स्टेटमेंट भारत यूएन में भी यूज कर सकता है। अभी जो अहमद फरहाद का केस है वो भी काफी इंटरेस्टिंग है because Ahmad Farhad जो है वो पीओके से कश्मीरी उर्दू पोएट और जर्नलिस्ट है और ये पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट के अगेंस्ट अपनी आवाज़ उठाते थे। लेकिन 14 मई 2024 को ये अचानक किडनैप कर लिए जाते हैं by Pakistani intelligence, but international media के प्रेशर के कारण इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें सामने लाने का ऑर्डर दिया और तब पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल ने ये कह दिया कि उनको नहीं लाया जा सकता because वो पीओके में है और पीओके को हम फॉरेन टेरिटरी मानते हैं और इसीलिए वहाँ के आदमी को पाकिस्तान के लॉ के हिसाब से नहीं बुलाया जा सकता है। तो इसके काउंटर में जज ने उनसे पूछा कि अगर ऐसा है तो पाकिस्तानी रेंजर्स पीओके में क्या कर रहे हैं, जिसका जवाब अटॉर्नी जनरल के पास नहीं था क्योंकि एक्चुअली वो अहमद फरहाद के केस को सामने नहीं लाना चाहते थे, जिसके कारण उन्होंने बोल दिया कि PoK is not a part of Pakistan. लेकिन ये स्टेटमेंट भारत के लिए एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है because इससे पीओके के लोगों को भी पता लगेगा कि पाकिस्तान उन्हें अपना नहीं मानता है और भारत इस स्टेटमेंट को एज बेस यूज करके पीओके का मुद्दा आगे ले जा सकता है।